Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 21st of March 2023। तो गाइस आज है तारीख 21 मार्च 2023 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। यह वीडियो UPSC और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम 5 बजे ये वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। इस लेक्चर में हम लोग मेजरली इंडियन एक्सप्रेस के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे PIB, down to earth, Livemint के लिए आपको अलग अलग जगह भटकने की ज़रूरत नहीं है, उनके भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के साथ में यहाँ पर कवर किया जाता है। साथ ही साथ में वीडियो के लास्ट में आपको एक MCQ test मिलेगा, उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना पूरे लेक्चर को सुनने के बाद में, और आपका जो भी स्कोर आता है वो नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखना। ढेर सारे लोग रोजाना के बेसिस पर उस टेस्ट को अटेम्प्ट करते हैं। इस लेक्चर का PDF चाहिए तो उसके लिए क्या करना है, टेलीग्राम पर जा सकते हो, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के PDF को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और वहाँ पर जाकर फिर से आपको Deepak Yadav Education लिखना होगा। 11,000 से ज़्यादा लोग मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली वहाँ पर जुड़ सकते हो। स्टार्ट करते हैं सेशन को। आज के सेशन में कई सारे आर्टिकल्स हैं जिसको बहुत डिटेल से मैं कवर करने वाला हूं और कई सारे शॉर्ट आर्टिकल्स हैं वो भी काफ़ी रेलिवेंट हैं। सबसे पहला आर्टिकल बात करता है पाम 400 ड्रोन्स के बारे में। अब ये जो ड्रोन है ना, ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है, जिस वजह से आपको पढ़ना होगा क्योंकि एग्जाम के अंदर में जीएस पेपर नंबर 3 में डिफेंस एंड सिक्योरिटी का टॉपिक आता है, वहाँ से आप इस आर्टिकल को लिंक कर पाओगे। पहले हम समझेंगे आखिरकार न्यूज़ क्या है, यानी कि खबर में ये क्यों है। खबर में है तभी तो पढ़ रहे हैं। खबर में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली हमारी इंडियन आर्मी ने पाम 400 ड्रोन्स को सक्सेसफुली टेस्ट किया है, इस वजह से यहाँ पर ये ड्रोन्स चर्चा में आ चुके हैं। अच्छा, सवाल यह है क्या इसका नाम ही पाम 400 ड्रोन है? नहीं, इसका नाम देखो, वैसे तो हम पाम 400 के नाम से जान रहे हैं, बट इसकी अपने आप में एक फुल फॉर्म है। क्या फुल फॉर्म है? Precision attack loitering munition. ये एक ऐसा ड्रोन है ना जो कि टारगेट के आसपास घूमता रहेगा और उसके बाद में जब तक उसका टारगेट सटीक तरीके से सेट नहीं हो जाएगा तब तक उसके ऊपर अटैक नहीं करेगा। टारगेट को सेट करने के बाद में और बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ में अटैक करता है। एक long range high precision system ये देखने को मिलता है। अभी मैं आपको डिटेल्स आगे इसके बारे में बताऊंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, ये एक जॉइंट वेंचर है, दो देशों ने मिलकर इसको डेवलप किया है और वो दो देश कौन कौन से हैं? इंडिया और इसराइल। इसराइल का एविजन सिस्टम है और खासकर यहाँ पर और भी सिस्टम्स आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने साथ में मिलकर यहाँ पे इसको बनाया। जैसे इसराइल का ये एविजन सिस्टम हो गया, बाकी दूसरे system Uvision air limited, Aditya, Precitech private limited, ये अलग अलग यहाँ पर कंपनीज हैं। नाम ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, बस ध्यान रखना इसराइल का सपोर्ट है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे देखो, इसको बनाया गया है ताकि हम बड़े एरिया में इसको उड़ा सकें या एक लंबी उड़ान भर सकें, क्योंकि इसके अंदर वो पावर है। प्लस यहाँ पे जहाँ पे हमारे कोई हथियार प्रॉपरली नहीं पहुँच पा रहे हैं वहाँ पर हम इन ड्रोन्स को उड़ाकर इससे अटैक कर सकते हैं।
ये भी इसकी एक अपने आप में खास बात नज़र आती है। और अभी हम उसी फीचर्स के ऊपर आ रहे हैं कि आखिरकार इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या क्या हैं। सबसे पहली चीज़ जो है ना, जो स्पेशल चीज़ इस ड्रोन के बारे में, वो यह है, इस ड्रोन को कैनिस्टर से डिस्चार्ज किया जा सकता है। अब कैनिस्टर क्या आप समझते हो? देखो यहाँ पर ड्रोन ना वैसे वो ऐसा दिखता है असल में, तो ये जो ड्रोन है ये अटैक कर सकता है, बिल्कुल कह सकते हो हाई कैपेसिटी के मामले में। फिर उसके बाद में इसको लॉन्च कैनिस्टर के मामले से किया जा सकता है। अब कैनिस्टर क्या होता है, इस प्रकार से आपको एक कैनिस्टर देखने को मिलेगा। इस कैनिस्टर में लगाओ इस ड्रोन को और यहाँ से इसको शूट कर दो, तो ये ड्रोन यहाँ पर इस प्रकार से भी लॉन्च किया जा सकता है, जो कि अपने आप में एक इसका स्पेशल फीचर है। दूसरी चीज़, 3000 से लेकर 4000 की फीट तक की ऊंचाई पर यह उड़ सकता है और लगभग 120 मिनट तक यहाँ पर यह अपनी उड़ान को कायम रख सकता है। दूसरी बात, यहाँ पर लगभग 100 किलोमीटर से ज़्यादा बड़ा डिस्टेंस यहाँ पर ये कवर कर सकता है। इसकी जो स्पीड है लगभग 50 से 140 नॉट्स के आसपास, यानी कि 90 से लेकर 260 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से यहाँ पर यह ड्रोन उड़ सकता है। इसके अंदर कई सारी इंफ्रारेड और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल जो सिस्टम्स है वो लगा रखे हैं, यानी ये वाले कैमराज लगा रखे हैं। अब कैमरा के अंदर इंफ्रारेड सिस्टम है तो आप समझ रहे होंगे, इंफ्रारेड के माध्यम से जो कैमरा है ना, इसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। स्ट्रेंथ बढ़ने का मतलब ये जो कैमरा है ना, ये चाहे रात हो चाहे दिन हो, दोनों ही दौरान यहाँ पे आराम से उस पर्टिकुलर टारगेट को सेट कर सकता है। तो चाहे रात हो रही हो चाहे दिन हो रही हो, हम इस ड्रोन का यूज़ करके अगर अटैक करना है तो आराम से कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर इंफ्रारेड स्टेबलाइज्ड कैमरास का यूज़ किया गया है। उसके बाद एक अच्छी बात यहाँ पर यह है कि नेविगेशनल टेक्निक्स का यहाँ पर ये यूज़ करता है, यानी कि इसको जीपीएस वगैरह अगर कोई डिसेबल हो जाए ना, या फिर कोई एक ऐसा जगह है जहाँ पर जीपीएस काम नहीं कर रहा है, तो उस जगह पर भी यहाँ पर ये अपने सटीक तरीके से टारगेट को हिट कर सकता है। दूसरी बात मैंने आपको बता दिया इसका काम क्या है, पहले यहाँ पर इधर उधर घूमता रहेगा टारगेट के आसपास, टारगेट को सेट करेगा, फिर उसके बाद जाके वो टारगेट पर हिट करेगा। और इसके अंदर कैमरा तो लगा ही है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकता है। इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करने के साथ साथ यहाँ पर दुश्मन को बेसिकली यहाँ पर कह सकते हो अगर हमें उनको धमकाना हो तो वो भी हम कर सकते हैं इस ड्रोन के माध्यम से। तो ये जो ड्रोन है इसकी कैपेसिटी आप लोग समझ रहे होंगे, तो ध्यान रखना पाम 400 क्या है आपसे पूछा जा सकता है, है ना। तो ध्यान रखना पाम 400 बेसिकली एक ड्रोन है। आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के साथ में लिंक कर पाओगे। बात की गई है लोकसभा के डेप्यूटी स्पीकर के बारे में। तो डेप्यूटी स्पीकर वाला जो पूरा पोर्शन है आपका पॉलिटी का, वो आज खत्म हो जाएगा। आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझाने की मैं कोशिश करने वाला हूँ। पहली बात, यहाँ पर आप ये लोकसभा का पिक्चर देख पा रहे होंगे। आप कहोगे वेट, आप कैसे कह रहे हो लोकसभा का है, क्योंकि सेम टू सेम राज्यसभा का भी होता है, यानी कि ये राज्यसभा है, इस पर भी यहाँ पर बीच में टेबल लगी पड़ी है, ये सब बैठे हुए हैं और यहाँ पर भी बिल्कुल सिस्टम है, तो आप कैसे कह सकते हो ये लोकसभा का है। तो मैंने आपको पहले भी इसके बारे में बता रखा है, बहुत सिंपल तरीका है इसको पहचानने का। वो क्या है कि लोकसभा में जो ये कारपेट है वो ग्रीन कलर का होता है, राज्यसभा में जो कारपेट है वो रेड कलर का होता है। ठीक है, ये जो कारपेट बिछा हुआ है ना ये रेड कलर का है और इधर यहाँ पर ग्रीन कलर का है। अगर दोनों सेम कलर के होते तो यहाँ पर पहचानना बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल हो जाता है, क्योंकि दोनों ही बिल्कुल सिमिलर हैं। ठीक है, समझ में आई बात? तो ध्यान रखना, अगर ध्यान नहीं रहेगा कंफ्यूज हो जाओगे। तो बिल्कुल सिंपल तरीका है, आर से राज्यसभा और आर से रेड कारपेट, तो रेड कारपेट वाला राज्यसभा बेसिकली देखने को मिलता है। अच्छा, टॉपिक से भटक गए, लेकिन कोई बात नहीं, वापस आते हैं टॉपिक पर। हुआ क्या है? हुआ यह है कि देखो, कॉन्स्टिट्यूशन के जो एक्सपर्ट्स हैं, यानी कि संविधान में जो लोग निपुण हैं बिल्कुल, उनका यहाँ पर कहना है कि बहुत लंबे समय से ना हमारे लोकसभा के अंदर जो डेप्यूटी स्पीकर की एक पोस्ट होती है ना, वो खाली पड़ी है, उसको क्यों नहीं भर रहे हो आप? और वो लंबे समय से खाली पड़ी है ना, ये कहीं ना कहीं असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो इसको फिल करना चाहिए। इस वजह से यहाँ पर डेप्यूटी स्पीकर चर्चा में आ चुके हैं। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि पार्लियामेंट ना, देखो, डेप्यूटी स्पीकर के बिना फंक्शनिंग इतना अच्छे से कर भी नहीं सकता। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है और इस पोस्ट पर ज़्यादातर जो अपोजिशन पार्टी के लीडर होते हैं ना, वही बैठते हैं 4 साल के लिए। तो इस वजह से यहाँ पर ये पोस्ट थोड़ी सी और रेलिवेंट हो जाती है। अब डेप्यूटी स्पीकर को पढ़ने से पहले, सॉरी, हम लोग डेप्यूटी स्पीकर के बारे में तो पढ़ेंगे ही, इसके साथ साथ मैं आपको स्पीकर के बारे में बताऊंगा, क्योंकि पता है ना लोकसभा के अंदर स्पीकर बैठता है और राज्यसभा के अंदर आपका चेयरमैन होता है। तो अभी हम लोग स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर दोनों के बारे में काफ़ी सारी चीज़ों को कवर करेंगे। पहले हम एक इतिहास देखते हैं। इतिहास यह है कि स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर दोनों का ही यहाँ पर जो ये पद है ना, ये ओरिजिनेट हुआ है इंडिया में 1921 में। 1921 में यहाँ पर स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर वाली पोस्ट बनी थी। अब ये कैसे बनी थी? एक एक्ट के प्रोविजन के माध्यम से। उस एक्ट का नाम है government of India act of 1919। तो 1919 का यहाँ पर ये एक्ट है पूरा। इसके दौरान यहाँ पे इसी प्रोविजंस के दौरान स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के भी कुछ कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर लेकर आए गए। तो 1921 के अंदर में दो व्यक्ति थे, फ्रेडरिक वाइट और सच्चिदानंद सिन्हा। इन दोनों को यहाँ पे अपॉइंट किया गया था हमारे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के माध्यम से। तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ने इन दोनों ही व्यक्तियों को अपॉइंट किया, पहले स्पीकर और पहले डेप्यूटी स्पीकर के तौर पर। यानी कि अगर आप कह सको पहले स्पीकर और पहले डिप्यूटी स्पीकर कौन थे, तो ये दोनों नाम आपके सामने यहाँ पर नजर आ रहे होंगे। ठीक है, तो ये पहले स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर बेसिकली हमारे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के हुआ करते थे। उस समय पर ना स्पीकर और जो डेप्यूटी स्पीकर है, इसको हम लोग प्रेसिडेंट और डेप्यूटी प्रेसिडेंट के नाम से जाना जाते थे। ठीक है, यानी कि उस समय पर प्रेसिडेंट और डेप्यूटी प्रेसिडेंट यहाँ पर बोला जाता था स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर को। लेकिन ये जो नाम है प्रेसिडेंट डेप्यूटी प्रेसिडेंट, ये 1947 तक ही चल पाया, बाद में इसका नाम चेंज कर दिए गए। ठीक है, बाद में यहाँ पर नाम बदल दिए गए, उसके बाद में इसको स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के माध्यम से ही हम लोग जानने लगे। अब बात यह कि संविधान में डेप्यूटी स्पीकर के बारे में कहाँ कहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है, आओ थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो संविधान में अगर आपको डेप्यूटी स्पीकर के बारे में पढ़ना है तो सबसे पहले आर्टिकल 93 को देखना होगा। जो अनुच्छेद 93 है, आर्टिकल 93 हमारे संविधान का, वो ये बोलता है कि जो लोकसभा है ना, लोकसभा को क्या करना पड़ेगा, अपने अंदर दो मेंबर्स को चूज़ करना होगा। यानी लोकसभा के जो मेंबर्स होते हैं ना, उन लोगों को दो मेंबर्स को चूज़ करना होगा, एक बनेगा स्पीकर और एक बनेगा डेप्यूटी स्पीकर। बात क्लियर हो गई। तो ये बात कहाँ पे लिखी हुई है? संविधान में आर्टिकल नंबर 93 में। ये आर्टिकल और भी बातें बोलता है, जैसे कि जब यहाँ पर स्पीकर या डेप्यूटी स्पीकर का जो पोस्ट है वो खाली रहेगा, यानी उनका जो ऑफिस है जब वो खाली हो जाता है, तो यानी जो पूरा हाउस है, जो लोकसभा है ना, वो हाउस क्या करेगा, एक दूसरे मेंबर को चूज कर सकता है इसी पद पर। यानी स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर का पोस्ट खाली है तो पूरा हाउस मिलकर, पूरे मेंबर्स मिलकर दूसरे स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर को चूज कर सकते हैं। बात क्लियर हो गई। सवाल यह है कि डेप्यूटी स्पीकर चूज कैसे किए जाते हैं, कोई इलेक्शन वगैरह होता है क्या? हाँ, देखो जैसे स्पीकर होता है ना, वैसे ही डेप्यूटी स्पीकर को भी इलेक्ट किया जाता है। स्पीकर को भी इलेक्ट किया जाता है और डेप्यूटी स्पीकर को भी। कौन इलेक्ट करता है? तो लोकसभा के जो खुद के मेंबर्स हैं, लोकसभा के जो मेंबर्स हैं ना, वो खुद ही यहाँ पर इसको इलेक्ट करते हैं। और ध्यान रखना एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि डेप्यूटी स्पीकर ना स्पीकर के बाद में इलेक्ट होता है, यानी कि आपसे डायरेक्टली सवाल बन सकता है। देखो स्पीकर को पहले इलेक्ट किया जाता है, डेप्यूटी स्पीकर को बाद में इलेक्ट किया जाता है। अच्छा, कहोगे ऐसा क्यों, साथ में क्यों नहीं इलेक्ट करते? साथ में इसलिए नहीं इलेक्ट करते क्योंकि डेप्यूटी स्पीकर की जो इलेक्शन की डेट होती है ना, वो खुद स्पीकर ही फिक्स करता है, और जब तक स्पीकर होगा नहीं तो डेप्यूटी स्पीकर कैसे होगा? तो इस वजह से स्पीकर को पहले इलेक्ट किया जाता है, बाद में यहाँ पर डेप्यूटी स्पीकर को इलेक्ट किया जाता है। समझ में आया? अब बात करते हैं टर्म्स ऑफ ऑफिस की, यानी कि ऑफिस के बारे में अगर हम चर्चा करें तो जो डेप्यूटी स्पीकर है ना, वो ऑफिस में रह सकता है अपने, जब तक लोकसभा चल रहा है तब तक यहाँ पर जैसे स्पीकर रहता है ना, वैसे डेप्यूटी स्पीकर भी ऑफिस के अंदर रह सकता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर यह भी है, क्या डेप्यूटी स्पीकर को हटाया जा सकता है या इसका पोस्ट खाली हो सकता है? यानी कि जो इसका पोस्ट चल रहा है, अगर पोस्ट से पहले खाली करना हो तो हाँ, पोस्ट से पहले भी यहाँ पर मतलब इनका जो टाइम है उसको खाली हो, उसको पूरा होने से पहले यहाँ पर ये पोस्ट खाली हो सकती है। हाँ हो सकती है, तीन तरीके से। सबसे पहली चीज़, जब वो लोकसभा के मेंबर नहीं होंगे, है ना, लोकसभा की उनकी जो मेंबरशिप है ना वो ख़त्म हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वो फिर डेप्यूटी स्पीकर नहीं बन सकते। या फिर कह सकते हो कि डेप्यूटी स्पीकर अगर क्या करें, स्पीकर को अपना रेजिग्नेशन जो लेटर है वो दे दें कि मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, तो उस बेसिस पर भी यहाँ पर ये डेप्यूटी स्पीकर रिमूव हो सकते हैं। तीसरा तरीका है कि मान लो यहाँ पर इनको एक तरीका और है रिमूव करने का, वो है एक रेजोल्यूशन। एक रेजोल्यूशन पास किया जाएगा, लोकसभा के जितने ही मेंबर्स हैं वो सब मिलकर एक रेजोल्यूशन पास करेंगे, और वो जो रेजोल्यूशन है वो पास होने के लिए आपको 14 दिन पहले एडवांस में एक नोटिस देना होगा। ठीक है, तो इसको अगर पास हो जाता है ये, तो उसके माध्यम से भी डेप्यूटी स्पीकर को रिमूव किया जा सकता है। तो यहाँ पर ये रिमूव करने के तीन तरीके हैं, ध्यान रखना। सवाल यह है कि सर हमने डेप्यूटी स्पीकर के बारे में सब चीज़ें सरल तरीके से पढ़ तो ली हैं, लेकिन ये नहीं पता अभी तक कि डेप्यूटी स्पीकर का काम क्या है, इसका रोल या पावर क्या है। तो डेप्यूटी स्पीकर क्या करता है ना, देखो मान लो मैंने बोला लोकसभा के अंदर स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर है, सपोज किसी कारणवश स्पीकर कहीं चला गया तो स्पीकर की जगह खाली हो गई। अब स्पीकर की जगह जब खाली हो जाती है ना, तो जो डेप्यूटी स्पीकर बैठा हुआ है वो डेप्यूटी स्पीकर स्पीकर की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाता है। स्पीकर की जगह डेप्यूटी स्पीकर काम करने लगता है। ठीक है, जब वो स्पीकर की पोजीशन खाली है तो ये स्पीकर की तरह भी काम कर सकता है, ध्यान रखना। यानी स्पीकर वाली पावर्स इसके पास में भी आ सकती हैं।
और अगर आपसे सवाल पूछा जाए, इसका मतलब ये है कि स्पीकर के नीचे आता है डेप्यूटी स्पीकर, यानी डेप्यूटी स्पीकर सबॉर्डिनेट है स्पीकर के, तो ऐसा नहीं है। आपका अगर स्टेटमेंट दे दिया जाए ना deputy speaker is subordinate to the speaker, तो ध्यान रखना ऐसा नहीं है, डेप्यूटी स्पीकर सबॉर्डिनेट नहीं है, क्योंकि दोनों के हुई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है, दोनों यहाँ पर जिम्मेदार हैं लोकसभा के हाउस के प्रति। लोकसभा के प्रति दोनों की यहाँ पर जिम्मेदारियाँ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती हैं। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डेप्यूटी स्पीकर की अध्यक्षता के बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि मान लो यहाँ पर जो हाउसेस हमारे पार्लियामेंट के, राज्यसभा लोकसभा के जो हाउस, राज्यसभा और लोकसभा दोनों हाउसेस है ना पार्लियामेंट के, इनकी मान लो यहाँ पर एक ज्वाइंट सिटिंग होती है, ज्वाइंट बैठक चलती है। तो उस ज्वाइंट बैठक में मान लो स्पीकर नहीं आया लोकसभा का, तो कौन होगा? तो यहाँ पर उसकी अध्यक्षता हमारे डेप्यूटी स्पीकर देख सकते हैं। वही सिंपल सी बात हो गई। अब जो डेप्यूटी स्पीकर है इनके पास में कुछ स्पेशल प्रिविलेज भी होती हैं, स्पेशल चीज़ें यहाँ पर स्पेशल पावर्स मिल जाती हैं कह सकते हो। यानी कि क्या पावर्स मिलती हैं कि जब इनको एक पार्लियामेंट्री कमेटी का मेंबर बनाया जाता है ना, जब भी इनको एक पार्लियामेंट्री कमेटी का मेंबर बनाया जाएगा, ये ऑटोमेटिकली उसके चेयरमैन भी बन जाएंगे। तो ये यहाँ पर इनको एक अलग से एडिशनल बेनिफिट मिलता है। दूसरी बात, जब जब यहाँ पर जो स्पीकर है वो प्रेजेंट होगा, यानी कि उस पूरे हाउस की, लोकसभा की अध्यक्षता स्पीकर के हाथ में होगी, जब स्पीकर प्रेजेंट होगा तब डेप्यूटी स्पीकर का क्या काम होगा? तब डेप्यूटी स्पीकर बाकी सारे ऑर्डिनरी मेंबर की तरह ही रहेगा हाउस के अंदर, यानी कि वो हाउस में पार्टिसिपेट भी कर सकता है प्रोसीडिंग्स के अंदर में, या फिर कोई क्वेश्चन आया है, कोई सवाल यहाँ पे हाउस में उठाया गया है तो उसके प्रति वोट वगैरह सब कुछ कर सकता है। बात क्लियर हो गई। तो ये था पूरा का पूरा concept regarding deputy speaker and speaker of Lok Sabha. Next article पर आते हैं। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। माधव नेशनल पार्क के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं। अब माधव नेशनल पार्क चर्चा में है, रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि 3 टाइगर्स को यहाँ पे री इंट्रोड्यूस किया गया है। जो 3 टाइगर्स हैं ना उनको यहाँ पर लाया गया है। जैसे अभी चीता का री इंट्रोडक्शन किया गया, उसी प्रकार से यहाँ पर जो टाइगर्स हैं इनको यहाँ पर टाइगर री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट का एक हिस्सा बनाया है और जल्दी माधव नेशनल पार्क में रिलीज़ किए जाएंगे। ऐसे रिसेंटली आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे थे जिसके बेसिस पर माधव नेशनल पार्क चर्चा में था। तो इसी वजह से आपको माधव नेशनल पार्क पढ़ना है। अब पहली चीज़, हमेशा जब भी आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे हैं, एनवायरनमेंट वाला सेक्शन कवर किया है, तो वहाँ पे एक चीज़ कॉमन नजर आई है, जो भी नेशनल पार्क्स पूछे गए ना उसकी लोकेशन ज़्यादातर पूछी गई है। तो सवाल यह है कि माधव नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है, ध्यान रखना। माधव नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है, नाम थोड़ा सा मैच करके पढ़ सकते हो। दूसरा, ये जो नाम है इसका माधव नेशनल पार्क ही क्यों रखा गया? तो एक व्यक्ति है जिनका नाम है माधव राव सिंधिया। ये बेसिकली ग्वालियर के महाराज हुआ करते थे, जो कि सिंधिया डायनेस्टी को बिलोंग करते थे।
तो इन्हीं के नाम के ऊपर में इस नेशनल पार्क का नाम रखा गया है माधव नेशनल पार्क। ये जो पार्क है ना, इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया गया है। जो मुगल एम्परर्स है वो सब यहाँ पर इस पार्क में शिकार वगैरह किया करते थे। अच्छा, इसको नेशनल पार्क का दर्जा कब दिया गया फिर? तो नेशनल पार्क का दर्जा इसको 1958 में दिया गया था। यहाँ पे कुछ झीलें भी हैं, जैसे साख्या और माधव सागर झील लेक्स, ये वाली झीलें आपको देखने को मिलती है, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर झीलें हैं इस पूरे पार्क के अंदर में ये। उसके बाद में ये जो पार्क है ना, ये अपने आप में गिफ्टेड है। कैसे? क्योंकि यहाँ का इकोसिस्टम बहुत ज़्यादा डाइवर्स है, बहुत भिन्न भिन्न प्रकार की अलग अलग झीलें, जंगल, घासें, पेड़ पौधे, अलग अलग प्रकार के जानवर, वो सब देखने को मिलते हैं। पेड़ पौधों की बात करें तो खैर, सलाई, केरदई, तावड़ा, तेंदू, ये सारे पेड़ जो स्पीशीज़ हैं वो यहाँ पर पाई जाती हैं। लोकेशन देखना चाहो तो ये इंडिया का मैप है, यहाँ पर आपको माधव नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। माधव नेशनल पार्क ये रहा भोपाल, विंध्या रेंज से ऊपर आपको माधव नेशनल पार्क नज़र आता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो अलग अलग प्रकार के जानवर भी पाए जाते हैं, जैसे एंटीलोप, जैसे नीलगाय, चिंकारा, चौसिंगा, डियर, चीतल, सांबर, बार्किंग डियर, है ना। डियर की काफ़ी सारी स्पीशीज़, एंटीलोप यानी बारहसिंगा की अलग अलग प्रजातियाँ होती हैं, हिरण की अलग अलग प्रजातियाँ होती हैं, उसमें से कई सारी प्रजातियाँ इस वाले नेशनल पार्क के अंदर में पाई जाती हैं। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल, इसको आप लोग GS paper number 3 defence and security से लिंक कर सकते हो। किंजल मिसाइल के बारे में हम चर्चा करेंगे। किंजल मिसाइल बेसिकली एक हाइपरसोनिक मिसाइल है। अब हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती है वो भी आपको मैं समझाऊंगा आगे। अच्छा, सवाल यह है कि चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में रशिया ने हाइपरसोनिक ये जो किंजल मिसाइल है ना, इसको यहाँ पे हिट किया है यूक्रेन के ऊपर में। इस वजह से यहाँ पर एक किंजल मिसाइल चर्चा में है। इस किंजल मिसाइल को हम लोग KH-47M2 के नाम से भी जानते हैं। इसका निकनेम किंजल रख दिया गया है। ये एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, है ना। यहाँ पर एक न्यूक्लियर ब्लास्ट भी कर सकती है, इस प्रकार की टेक्नोलॉजी इसके अंदर में देखने को मिलेगी। तो रशिया का यहाँ पर इस प्रकार का ये बैलिस्टिक मिसाइल है। बैलिस्टिक मिसाइल कौन से होते हैं? जो कि यहाँ पर अगर आपने यहाँ से लॉन्च किया है और आपका टारगेट यहाँ पर है, तो इस प्रकार से यहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल जाते हैं, पहले एनवायरनमेंट से बाहर निकलेंगे और वापस से एंटर करेंगे और उस प्रकार से अपने टारगेट को हिट करेंगे। ठीक है, उसके बाद में जो नेक्स्ट जनरेशन वाले वेपन्स है ना, उसी का एक हिस्सा है किंजल मिसाइल। किंजल मिसाइल को इसका जो कह सकते हो उसके बारे में जो बताया गया था रशिया की साइड से, वो मार्च 2018 में बताया गया था। इस मिसाइल के फीचर्स क्या हैं? सबसे इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पर है कि इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ है, लगभग 12,350 किलोमीटर प्रति घंटा ये स्पीड है यहाँ पर इसकी। मार्क 10 तक की यहाँ पर स्पीड इसकी देखने को मिल जाती है। और यह क्या कर सकता है, कन्वेंशनल और न्यूक्लियर वॉरहेड्स दोनों ही यूज़ कर सकता है, यानी दोनों ही तरीके के वेपन्स यहाँ पर इसमें लगाकर हम लोग इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद में इस पर जो वज़न है लगभग 480 किलोग्राम का जो वज़न है वो यहाँ पर ये लेकर चल सकती है मिसाइल, ये इसकी कैपेबिलिटीज़ हैं। उसके बाद में 1500 से लेकर 2000 किलोमीटर तक की रेंज को ये कवर कर सकती है, यानी इतनी दूरी पर कोई टारगेट है तो ये मिसाइल उसको आराम से हिट कर सकता है। और आप इमेजिन करो इस मिसाइल का जो लेंथ है खुद ही 8 मीटर है, 8 मीटर की मिसाइल है, इसका बॉडी डायमीटर 1 मीटर का है।
और इसका जो वेट है ना, लगभग 4300 किलोग्राम का वेट है। इसको डिज़ाइन किया गया है इस तरीके से कि हम इसको लॉन्च कर पाते हैं। कैसे? जो MiG-31 fighter jet है ना, उसी से यहाँ पर इसको हम लॉन्च कर पाते हैं। ये इसकी सारी खास बातें हैं। और मैंने आपको बताया ये किंजल मिसाइल एक हाइपरसोनिक मिसाइल है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती है। हाइपरसोनिक मिसाइल वो मिसाइल्स होती है जिनकी स्पीड माक 5 तक होती है, यानी कि जो हमारी साउंड होती है ना, साउंड से लगभग 5 गुना ज़्यादा तेज़ी से यहाँ पर चलने वाली ये मिसाइल है। साउंड से जो ध्वनि है, जो मैं बोल रहा हूँ आप तक आवाज़ पहुँच पा रही है ना, इस साउंड से भी यहाँ पर 5 गुना ज़्यादा तेज़ चलने वाली यहाँ पर यह मिसाइल कहलाती है। एक सरफेस टू एयर मिसाइल देखने को मिलती है, यानी कि हम इसको सतह से जो है ऊपर हवा में मार सकते हैं। ठीक है, आगे आते हैं। तो ये मैंने इसके बारे में ऑलरेडी सारी बातें बता दी हैं। टाइप क्या है मिसाइल का, लेंथ वगैरह सब कुछ हम डिस्कस कर चुके हैं, स्पीड वगैरह ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल रेलिवेंट होने वाला है, GS paper number 2 international institution से आप लिंक कर पाओगे। बात की जा रही है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के बारे में। तो ये जो कोर्ट है ना, ये चर्चा में हमने the Hindu के वीडियो में भी डिस्कस किया था, बट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो आपको यहाँ पर भी इसके बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए। सबसे पहली चीज़ न्यूज़ में क्यों है? देखो न्यूज़ में इसलिए क्योंकि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने यहाँ पर एक वारंट जारी किया है पुतिन के अगेंस्ट में, व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट में। व्लादिमीर पुतिन को अरेस्ट करने का वारंट जारी किया गया है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के थ्रू। सवाल यह है कि पुतिन को अरेस्ट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, वो हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है ना, एक लौता इंटरनेशनल क्रिमिनल ट्रिब्यूनल भी ये नज़र आता है। जैसे आपका एक और कोर्ट है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, है ना। जब भी किसी दो देशों में कोई मामला भिड़ जाता है तो वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाते हैं। उसी प्रकार से इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की तरह काम नहीं करता है, दोनों में फ़र्क भी है। मैं बता रहा हूँ कि उसी प्रकार का ये कोर्ट है, ठीक है। अब इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का थोड़ा इतिहास देखते हैं, इसको कैसे बनाया गया। देखो 1998 में यहाँ पर इसको बनाया गया था। जो रोम का पूरा लॉ है उसके हिसाब से यहाँ पर इसको तैयार किया गया था। हालांकि यहाँ पर इसने जो काम करना स्टार्ट किया वो 1 जुलाई 2002 से स्टार्ट किया है। तो 1 जुलाई 2002 से यहाँ पर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट काम कर रहा है। इसका काम क्या है? इसका काम है इन्वेस्टिगेट करना अलग अलग प्रकार के क्राइम को। मान लो कोई जीनोसाइड हो गया या कोई वॉर क्राइम हो गया, है ना, वॉर में यहाँ पर बहुत सारे लोगों को मार दिया गया, क्योंकि अभी व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट में जो अरेस्ट वारंट जारी किया है ना इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने, वो क्यों जारी किया है? क्योंकि व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन के ऊपर बहुत ज़्यादा अटैक किया है, जिसकी चक्कर में यूक्रेन में कई सारे जो बच्चे हैं वो इधर उधर हो चुके हैं, है ना, लोग यहाँ पर इधर उधर हो चुके हैं। तो इस चक्कर में ये वारंट जारी किया गया। तो बोला जा रहा है व्लादिमीर पुतिन ने वॉर क्राइम किया है, है ना। तो बेसिकली कोई वॉर क्राइम है, जिनोसाइड है, या किसी मानवता के अगेंस्ट यहाँ पर क्राइम हो रहा है, तो ये सारे जो केसेस हैं वो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट हमारा देखता है। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नीदरलैंड के अंदर एक हेग नामक जगह है, वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। इसके अंदर 123 मेंबर्स हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब 123 मेंबर्स है, ध्यान रखना इसके अंदर में। लेकिन सवाल यह है क्या इंडिया इसका मेंबर है? नहीं, इंडिया इसका मेंबर नहीं है। इवन रशिया, चाइना, यूएस भी इसका मेंबर नहीं है। ये कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज है, मतलब इसके अलावा भी कुछ और कंट्रीज हैं जो इसके मेंबर नहीं है, बट ये कुछ फेमस कंट्रीज हैं जो भी यहाँ पर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का मेंबर नहीं है, ठीक है। तो रशिया भी इसका मेंबर नहीं है, ध्यान रखना।
सवाल यह है कि ये कोर्ट चलता कैसे है, कैसा पैसा वगैरह आता है इस पर। तो इसके पास में जो पैसा आता है ना, वो अलग अलग कंट्रीज़ के माध्यम से या फिर यहाँ पे जो अलग अलग सरकारें हैं जो भी इसका हिस्सा हैं वो थोड़ा थोड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन करती हैं। बाकी सारे जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस है वो यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करते हैं, डोनेशंस वगैरह आते हैं, तब जाके यहाँ पर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट चल पाता है। सवाल यह है इसमें होता कौन कौन है, इसका कॉम्पोजिशन क्या है। तो इसमें कुछ जजेस होते हैं, प्रेसिडेंसीशिप, जुडिशियल डिवीजन, ये तीन चीज़ें होती हैं। जजेस की बात करेंगे तो इस कोर्ट के अंदर में टोटल 18 जज होते हैं। कितने? 18 जज। और ये अलग अलग देशों से अपॉइंट किए जाते हैं, ऐसा नहीं किसी एक देश से अपॉइंट कर लिया जाए, टोटल अलग अलग देशों से अपॉइंट करते हैं। अच्छा, इसका प्रेसिडेंसीशिप कौन संभालता है? तो इन 18 जजों में से 3 जज यहाँ पर कह सकते हो निकाल लिए जाएंगे और 3 जज में से एक तो बन जाएंगे प्रेसिडेंट और बाकी 2 बन जाएंगे वाइस प्रेसिडेंट। इनको यहाँ पर इन्हीं जजों में से इलेक्ट किया जाएगा। बात क्लियर हो गई। और इसी कॉम्पोजिशन में आप देखोगे तो एक जुडिशियल डिवीजन भी है, यानी कि जो 18 जज है ना, ऐसा नहीं है साथ मिलकर काम करते हैं, इनको 3 अलग अलग बॉडीज में बांट दिया गया है। एक है प्री ट्रायल डिवीजन, एक है ट्रायल डिवीजन और एक है अपील्स डिवीजन। तो इन 3 हिस्सों में यहाँ पर ये जजेस बांटे जाते हैं। ठीक है। सवाल यह है कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट किस प्रकार के केसेस को देखता है। देखो, मान लो कोई भी पर्टिकुलर इंडिविजुअल है, एक व्यक्ति है, उसके अगेंस्ट में यहाँ पर कोई केस निकल कर आया है तो वैसे केस देखने का काम करता है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। जबकि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस होता है ना, वो अलग अलग दो देश अगर भिड़ चुके हैं बीच में तो उस वाले मैटर्स को देखने का काम करता है। समझ में आई बात? आगे आते हैं। दूसरा सवाल यहाँ पर यह है, क्या मान लो अगर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने किसी व्यक्ति के अगेंस्ट में इस प्रकार से वारंट वगैरह जारी कर दिया है तो क्या उसको अरेस्ट किया जा सकता है? देखो, इतना आसान अरेस्ट करना है नहीं, क्योंकि यहाँ पर अरेस्ट करने के लिए वो जो मेंबर है ना, यानी कि जैसे रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट में वारंट जारी किया गया, तो व्लादिमीर पुतिन को अरेस्ट करना इतना आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि रशिया खुद इसका मेंबर नहीं है। क्योंकि अगर अरेस्ट कर सकते हैं ये, तो उसके लिए उस देश को इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का मेंबर होना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की जब बात करते हैं तो इसके पास में एक और पावर आती है। क्या पावर आती है? इन्होंने यहाँ पर ये बोला है कि जो भी अपराध है ना, 1 जुलाई 2002 के बाद के जो अपराध हैं वही अपराध को यह हैंडल करेगा। उसके अलावा यहाँ पर उसके पहले के 1 जुलाई 2002 के पहले का कोई ऑफेंस वगैरह है तो उसको यहाँ पर हैंडल नहीं करेगा। ध्यान रखना, क्योंकि 1 जुलाई 2002 से ये बॉडी काम कर रही है, तो तभी तक के यहाँ पर तब से अब तक के जो ऑफेंसेस हैं उसी को यहाँ पर टैकल करने का काम कर सकता है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना, हमारा 2000 का जो टारगेट है उसको फटाफट पहुंचा देना आगे। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है कलाकड़ मंदुथुराई टाइगर रिजर्व के बारे में, KMTR। हमने कई बार इसके बारे में चर्चा भी की है। सर न्यूज़ क्या है पहले इसको समझेंगे। तो हाल ही में दो रिसर्चर्स हैं, खोजकर्ता, उन्होंने क्या किया, तमिलनाडु के अंदर में कुछ रेयर मॉथ स्पीशीज़ देखी है। मॉथ क्या होता है? एक प्रकार का इंसेक्ट। ये जो इंसेक्ट है ना, इसी को हम लोग मॉथ बोलते हैं।
अब यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो है ये भी एक मॉथ स्पीशी है। थंबनेल में इसको लगा दिया है ताकि थंबनेल को थोड़ा अट्रैक्टिव बना दिया जाए। बाकी यहाँ पर आप देखोगे ये वाली जो स्पीशी ये अभी खोजी गई है, ये वाली स्पीशी मॉथ की ये अभी खोजी गई है, इस वजह से यहाँ पर ये KMTR चर्चा में है। क्यों? क्योंकि कलकड़ मंदुथुराई टाइगर रिजर्व में ही इन स्पीशीज़ को पाया गया है। बात क्लियर हो गई। अब आप कहोगे इतना जोर क्यों दिया जा रहा है इसके ऊपर? इतना जोर इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि आज से पहले ये स्पीशी एक बार और देखी गई है। अच्छा, कब देखी गई है? तो 127 साल पहले देखी गई थी। तो यही है कहीं ना कहीं इस टॉपिक के इंपॉर्टेंस की वजह। 127 साल पहले यहाँ पर एक व्यक्ति हैं जॉर्ज हैम्पसन, उन्होंने यहाँ पर इसको डिस्क्राइब किया था। और 127 साल पहले क्या भारत में पाई गई थी? नहीं, श्रीलंका के ट्रिंकोमाली में देखने को मिली थी 1893 में। अब उसके बाद यहाँ पर ये इंडिया में पाई गई है। अच्छा, इसका नाम वगैरह क्या है? नाम वगैरह है कोई? हाँ बिल्कुल, इसका एक साइंटिफिक नेम है जिसका नाम है म्यूमिसेमिया सेलोनिका। ये इसका एक साइंटिफिक नेम है। ध्यान रखना, आपसे सवाल बन सकता है कि म्यूमिसेमिया सेलोनिका ये रिसेंटली न्यूज़ में ये क्या है? कोई पौधा है, कोई प्लानट है, या कोई क्या है, मतलब ऐसे सवाल बन जाता है। तो ध्यान रखना ये बेसिकली एक मॉथ की स्पीशीज़ है। ठीक है, आगे आते हैं। अब उसके बाद में इसी वजह से आपको थोड़ा सा ना कलकड़ मंदुथुराई टाइगर रिजर्व के बारे में भी पढ़ना होगा। ये टाइगर रिजर्व क्या है, कहाँ पर है, क्योंकि इसकी लोकेशंस इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो ये टाइगर रिजर्व आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। तमिलनाडु का खासकर कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट या तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पर ये टाइगर रिजर्व फैले हुए हैं। और ध्यान रखना ये तमिलनाडु का पहला टाइगर रिजर्व है, ठीक है, और हमारे देश का 17वां tiger reserve, very very important. उसके साथ साथ इस टाइगर रिजर्व में कुछ और भी एरियाज आते हैं, जैसे कन्याकुमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसी के अंडर में आता है, नेलई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इसी हिस्से में आता है। यहाँ से एक नदी बहती है जिसका नाम है थमीर रबारनी, ठीक है, थमीर रबारनी यहाँ पे नदी है जो कि इसी टाइगर रिजर्व से ओरिजिनेट होती है। सवाल यह है कि लोकेशन देखें तो कहाँ पर दिखेगा ये टाइगर रिजर्व? तो यह है इंडिया का मैप, यहाँ पे तमिलनाडु है नीचे, जस्ट यहाँ पर आपको ये जो है ये टाइगर रिजर्व नजर आएगा, कलकड़ मंदुथुरई टाइगर रिजर्व। बात क्लियर हो गई। और आपको कंफ्यूज करने के लिए ना इसको एक और नाम से जाना जाता है, ऐसा यहाँ पर पूछ लिया जाएगा। देखो इस टाइगर रिजर्व को हम लोग रिवर सेंचुरी के नाम से भी जानते हैं। अच्छा, ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर 14 से ज़्यादा नदियाँ हैं जो कि इस टाइगर रिजर्व से ओरिजिनेट होती हैं, निकलती हैं, इस वजह से इसको रिवर सेंचुरी भी बोलते हैं। तो आपसे सवाल बन जाए रिवर सेंचुरी या फिर कलकड़ मंदुथुराई टाइगर रिजर्व, तो ध्यान रखना दोनों के दोनों एक हैं। अब यहाँ पे कई सारे अलग अलग प्रकार के जानवर पाए जाते हैं, उसको ध्यान रखने की आवश्यकता है नहीं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में बात की गई है MAIAM के बारे में। ये क्या है? यह है multi angle imager for aerosols mission. अब इसका मतलब क्या है समझते हैं। चलो खबर क्या है पहले इसको समझेंगे। तो हाल ही में जो नासा नाम की बॉडी है ना, नासा बेसिकली अमेरिका का स्पेस एजेंसी है, जैसे भारत का इसरो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, वैसे अमेरिका का जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम है नासा। इसका मतलब है National Aeronautics and Space Administration. तो नासा ने अभी पिछले कुछ समय पहले एक अनाउंसमेंट किया है। क्या अनाउंसमेंट किया है कि ये लोग इटली की जो स्पेस एजेंसी जिसका नाम है इटालियन स्पेस एजेंसी, उसके साथ में मिलकर ये क्या कर रहे हैं, पार्टनरशिप कर रहे हैं। अच्छा, क्यों कर रहे हैं? अब दोनों मिलकर ना एक मिशन तैयार कर रहे हैं जिसका नाम है MAIA। अब MAIA जो मैंने बताया multi angular imager for aerosol mission. तो आपसे सवाल बन सकता है ये जो मिशन है ये हाल ही में न्यूज़ में है, कौन कौन से देशों के बीच में ये मिशन पार्टनरशिप के दौरान बनाया जा रहा है? तो नासा और इटालियन स्पेस एजेंसी के माध्यम से। इटालियन स्पेस एजेंसी का नाम है एगेंजिया स्पेजल इटालिना। ठीक है, सवाल यह है कि इस मिशन को क्यों तैयार किया जा रहा है? उसके पीछे का रीज़न है एयर पोल्यूशन को इन्वेस्टिगेट करना। जो वायु प्रदूषण है ना, उसका असर क्या हो रहा है लोगों के हेल्थ के ऊपर में, वो यहाँ पर ये काम करेगा, उसके बारे में जानेगा। खासकर दुनिया के कुछ ऐसे शहर जो कि मोस्ट पॉपुलेटेड सिटीज़ हैं, दुनिया के ऐसे शहर जहाँ पर सबसे ज़्यादा आबादी है, वहाँ पर एयर पॉल्यूशन का, वायु प्रदूषण का लोगों पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, उस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने का काम करेगा ये पर्टिकुलर मिशन। बात क्लियर हो गई। और इस मिशन में हम लोग एक सैटेलाइट लॉन्च करेंगे जिसका नाम है प्लेटिनो 2 सैटेलाइट, जो कि बहुत सारा डेटा हम लोग को प्रोवाइड करवाएगा रिगार्डिंग वेदर डेटा, है ना, एटमॉस्फेरिक डेटा। आगे आते हैं। अब उसके बाद में बोला गया है कि लगभग कौन कौन से, जो मैंने बोला ना कि दुनिया के जो सबसे पॉपुलेटेड शहर हैं उनको ये इन्वेस्टिगेट करने का काम करेगा, तो कौन कौन से शहर होंगे? तो यहाँ पे बोला गया है इसका टारगेट है लगभग 11 मेन टारगेट्स हैं। 11 मेन टारगेट्स में Los Angeles, Atlanta, Boston, Rome, उसके बाद में Addis Ababa, Ethiopia, Barcelona, Spain, Beijing, Johannesburg, New Delhi. New Delhi भी एक मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी है ना। फिर ताइपाई, ताइवान, तेल अवीव, ये कुछ शहर हैं जिनके ऊपर मेजर फोकस रहेगा इस मिशन का। सवाल यह है कि ये मिशन कब लॉन्च होने वाला है, तो 2024 के अंत से पहले पहले इसको लॉन्च कर दिया जाएगा, ये भी यहाँ पर घोषणा की गई है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है ट्रॉपेक्स 2023 के बारे में। ये again GS paper number 3 defence and security के लिए रेलिवेंट है। हुआ क्या है, तो इंडियन नेवी का एक मेजर ऑपरेशनल अभ्यास है ट्रॉपेक्स। रिसेंटली यहाँ पर ये पूरा हो चुका है, नवंबर 2022 में स्टार्ट हुआ था, मार्च 2023 में समाप्त हो चुका है। 4 महीने का ये मिशन चला था, अरेबियन सी में चला था, इस वजह से यहाँ पर चर्चा में है। तो पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि ट्रॉपेक्स है ये, तो कहीं ना कहीं इसकी फुल फॉर्म होगी। हाँ बिल्कुल इसकी फुल फॉर्म है। क्या है फुल फॉर्म? इसकी फुल फॉर्म है theatre level operational readiness exercise. इसी को हम लोगों ने ट्रॉपेक्स का नाम दिया है। तो ये एक अभ्यास है जो कि साल में 2 बार होता है, सॉरी 2 साल में एक बार होता है। अब यहाँ पर इसमें इंडियन नेवी भी होती है। इंडियन नेवी के साथ साथ यहाँ पर Indian army, Indian air force और हमारे कोस्टल गार्ड्स भी होते हैं। वो सब मिलकर इस अभ्यास को कंडक्ट करते हैं। इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। कई सारी नेवी के जहाज़, हमारी पनडुब्बियाँ, अलग अलग एयरक्राफ्ट्स, वो सब मिलकर यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं इस अभ्यास के अंदर में। ठीक है, तो यहाँ पर इस अभ्यास को किया जाता है, ये समझ में आ गया, ताकि हम लोग क्या कर सकें, समुद्र के ऊपर किस प्रकार से निगरानी रखनी है उस चीज़ों के बारे में हम लोग थोड़ा सा और ज़्यादा अपने आप को बढ़ा सकें। तो नवंबर 2022 से लेकर मार्च 2023 तक यह अभ्यास चला था। आपसे क्वेश्चन बन सकता है ट्रॉपेक्स 2023 के बारे में। ट्रॉपेक्स 2023 क्या है, फुल फॉर्म क्या है, वो सब मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आता है।
नेक्स्ट आर्टिकल में एक बीमारी चर्चा में ल्यूपस, ठीक है। अभी जो बीमारी है ना वो इस प्रकार से नजर आती है बॉडी के ऊपर में, जैसे फेस के ऊपर में रेड कलर के बहुत सारे स्पॉट पड़ गए ना, ऐसे पूरे बॉडी पर हो जाते हैं ल्यूपस वाली बीमारी के अंदर में। अरे मुझे लग रहा है एक स्लाइड डिलीट हो गई है, पता नहीं क्या हो गया, जो न्यूज़ है ना वो न्यूज़ वाली स्लाइड यहाँ से हट गई है। चलो कोई बात नहीं, समझ लेते हैं। अभी रिसेंटली न्यूज़ में था वैसे ल्यूपस, ठीक है ना, तो ल्यूपस के बारे में पता होना चाहिए आपको। तो ल्यूपस क्या है, एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है। अब ये क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो बॉडी का इम्यून सिस्टम होता है ना, वो हमारे बॉडी के खुद के जो हमारी बॉडी की टिश्यूज़ है ना, हमारे बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं उन्हीं को डैमेज करना स्टार्ट कर देता है। हमारा इम्यून सिस्टम जिसका काम है हमें अलग अलग बीमारियों से बचाना, जब वही हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचाने लगे, हमारे टिश्यूज़ हमारे ऑर्गन्स को अटैक करने लगे, तो वही यहाँ पर ऑटो इम्यून डिजीज़ कहलाती है और वही डिजीज़ है ल्यूपस। अब ये जो कंडीशन होता है ना ल्यूपस का, ये सबसे पहले तो किडनी के ऊपर असर डालती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल किडनी के ऊपर असर डालती है, किडनी के साथ साथ पूरे स्किन के ऊपर, पूरे खाल के ऊपर इस प्रकार से रेड कलर के स्पॉट्स पड़ जाते हैं। आपका blood vessel, tissues, heart, brain या बाकी सारे दूसरे ऑर्गन्स, उसके ऊपर भी बुरा तरह से असर डालती है बीमारी। इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, तो कुछ यहाँ पर इम्यूनोसप्रेशन ड्रग्स हैं हमारे पास में जो कि यहाँ पर इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। कुछ दवाइयाँ हैं जिसका नाम है माइसोफेनोलेट, उसके बाद में एजिथोप्राइन, then उसके बाद में साइक्लोफॉस्फेमाइड, उसके बाद में रितुक्सिमैब। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको ये कुछ दवाइयाँ को ये नाम दिए गए हैं जो कि ल्यूपस बीमारी को ठीक करने में कहीं ना कहीं अपनी कैपेबिलिटीज़ रखते हैं। ल्यूपस बीमारी में इस प्रकार से कई सारे स्पॉट्स बॉडी पर पड़ जाते हैं, मैंने आपको बताया है। इसके कई सारे सिम्टम्स होते हैं, बुखार होना, थकान होना, चेस्ट में दर्द होना, जॉइंट्स में दर्द होना, kidney disease, weight loss, skin के ऊपर रैशेस होना। तो ये सारे यहाँ पर लक्षण नजर आते हैं इस पूरे पूरे ल्यूपस के दौरान। अब नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में हम डिस्कशन करेंगे बिम्स्टेक मिनिस्ट्रियल मीटिंग के बारे में। अगेन एक रेलिवेंट आर्टिकल है, ठीक है। अब बिम्स्टेक क्या है वो सब आगे मैं आपको बताऊंगा। ये चर्चा में क्यों है पहले इसको समझते हैं, क्योंकि हाल ही में जो हमारे ministry of state for external affair हैं उन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था बिम्स्टेक की मीटिंग में। तो बिम्स्टेक की मीटिंग यहाँ पर वर्चुअली चल रही थी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, और 19वीं मीटिंग थी, तो इस वजह से यहाँ पर बिम्स्टेक चर्चा में है। इस मीटिंग के दौरान क्या हुआ, तो कई सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर इन कंट्रीज़ ने मिलकर अप्रूव किए हैं। किन कंट्रीज़ ने? जो बिम्स्टेक का हिस्सा है। तो बिम्स्टेक क्या है? बिम्स्टेक की फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ये इसकी फुल फॉर्म है। ये जो मीटिंग है ना, इन्होंने कई सारे एग्रीमेंट्स अप्रूव किए। उसमें से एक चीज़ ये भी है कि बिम्स्टेक और इंडिया ये दोनों मिलकर क्या करने वाले हैं, बिम्स्टेक सेंटर को एस्टेब्लिश करने वाले हैं, यानी बिम्स्टेक का पूरा एक सेंटर बनाया जाएगा, centre for weather and climate को लेकर। तो इंडिया में यहाँ पर इस प्रकार का सेंटर बनने वाला है। तो ये कई सारे डिस्कशन हुए थे, लेकिन आपको एग्जामिनेशन के लिए बिम्स्टेक के बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए, सवाल बन सकता है। ऐसे कई सारे एग्जामिनेशन पहले भी सवाल बने हुए हैं। तो बिम्स्टेक क्या एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बनाया गया था 6 जून 1997 में। रीजनल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब है एक पर्टिकुलर रीजन से ही सारे के सारे देश यहाँ पर आ रहे हैं। India, Sri Lanka, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Thailand, ये सारी कंट्रीज यहाँ पर एक ही रीजन की हैं।
ठीक है, इसमें ज़्यादातर कंट्रीज बे ऑफ बंगाल के साथ में अपने बॉर्डर्स को शेयर कर रही हैं, लेकिन कुछ कंट्रीज जो है नेपाल, भूटान, ये इसके साथ में बे ऑफ बंगाल के साथ में बॉर्डर शेयर नहीं कर रही हैं, ध्यान रखना। तो ये बिम्स्टेक के सारे के सारे देश आपको देखने को मिल गए हैं। अब 6 जून 1997 में बिम्स्टेक को बनाया तो गया था, लेकिन एक पहले डिक्लेरेशन साइन किया गया था जिसका नाम था बैंकॉक डिक्लेरेशन। इस डिक्लेरेशन के माध्यम से यहाँ पर बिम्स्टेक को बनाया गया। इसके मेंबर्स कौन कौन से हैं वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। अब सवाल यह है कि जब इतने सारे मेंबर हैं तो इस बॉडी की चेयरमैनशिप कौन संभालता होगा? तो चेयरमैनशिप रोटेट होती रहती है, है ना। तो नाम जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर होता है ना, जैसे ABCD में जो पहले पहले आता रहेगा नाम, जो इनका पहला पहला नेम पहला आता रहेगा, वो यहाँ पर इस प्रकार से रोटेशन इनकी चेयर का चलता रहता है। और बिम्स्टेक की जो समिट है ना, ध्यान रखना, तीसरी जब समिट हुई थी तो उस समिट के दौरान बिम्स्टेक का एक हेडक्वार्टर बनाया गया, इसका एक सेक्रेटेरिएट बनाया गया। इसका सेक्रेटेरिएट कहाँ पे बनाया गया? तो बांग्लादेश के अंदर जो ढाका है, बांग्लादेश की कैपिटल, वहाँ पर इस सेक्रेटेरिएट बनाया गया है। ये आपको बांग्लादेश देखने को मिल जाएगा, जिसके इधर इंडिया है और उसके बाद यहाँ पर नीचे बे ऑफ बंगाल देखने को मिलेगा। इधर एक छोटा सा बॉर्डर है म्यांमार के साथ में शेयर कर रहा है। अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स रैपिड फायर सीरीज के ऊपर। I hope guys आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। तो इस वीडियो की खास बात यही है कि आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी कंटेंट मिल जाता है, है ना। अब देखो, मैं आपको लाइन से पहले सारे क्वेश्चंस बताता हुआ चलूँगा, जो भी आपने डिस्कस किया है, हमने पढ़ा है, तो उन सबको लेकर पहले आपको क्वेश्चंस बताऊंगा, उसके आंसर आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलना। फिर लास्ट में एक साथ में सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बताऊंगा ताकि आप वहाँ पे मैच कर सको और देख सको कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। पहला क्वेश्चन है डेप्यूटी स्पीकर के रिगार्डिंग। डेप्यूटी स्पीकर जो लोकसभा के हैं उनको लेकर है। डेप्यूटी स्पीकर को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, डेप्यूटी स्पीकर को इलेक्ट किया जाता है लोकसभा के थ्रू, लोकसभा के जो मेंबर्स हैं वो खुद यहाँ पर उस स्पीकर को इलेक्ट करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, जो डेप्यूटी स्पीकर की इलेक्शन की डेट होती है उसको हमारे प्रेसिडेंट यानी हमारे राष्ट्रपति फिक्स करते हैं। क्या ये स्टेटमेंट सही है? बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। Option A 1 only, option B 2 only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के बारे में। तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट, ये बेसिकली हमारे यूनाइटेड नेशन का ही एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जिसका काम है क्राइम्स को देखना, है ना। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इंडिया जो है ना इस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का एक फाउंडिंग मेंबर है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। Option A 1 only, option B 2 only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। अगले क्वेश्चन में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं ल्यूपस बीमारी के बारे में। तो ल्यूपस डिजीज को लेकर यहाँ पे फिर से आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ल्यूपस एक ऑटो इम्यून डिजीज है जिसका मतलब हमारे बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है ना वो खुद हमारे टिश्यूज़ को जब अटैक करने लगता है तो उसको हम ऑटो इम्यून डिजीज बोलते हैं। तो क्या ये सही है? दूसरा स्टेटमेंट, ल्यूपस बीमारी केवल और केवल हमारे किडनी के ऊपर डायरेक्ट इंपैक्ट डालती है। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A 1 only, option B 2 only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है किस चीज़ के बारे में, एक सेकेंड रुक जाओ। यह है क्वेश्चन, ये बात करता है multi angle image for aerosols mission के बारे में। अभी आपने थोड़ी देर पहले इस मिशन के बारे में पढ़ा है। तो इस मिशन को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है ये एक जॉइंट मिशन है, नासा और यूरोप स्पेस एजेंसी दोनों ने मिलकर यहाँ पर इस मिशन को लॉन्च किया है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इस मिशन का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जो भी दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाले शहर हैं वहाँ पर एयर पॉल्यूशन का जो इम्पैक्ट हो रहा है लोगों की हेल्थ के ऊपर, उसको इन्वेस्टिगेट करना। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A 1 only, option B 2 only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है बिमस्टेक के बारे में, that is Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. BIMSTEC को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, बिमस्टेक को बनाया गया है बैंकॉक डिक्लेरेशन साइन करने के बाद, क्या ये स्टेटमेंट सही है? दूसरा स्टेटमेंट, जितने भी मेंबर्स है बिमस्टेक के अंदर में वो सब बे ऑफ बंगाल के साथ में अपनी बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। और मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन एसएससी में डायरेक्टली पूछा गया है। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A 1 only, option B 2 only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। अगले क्वेश्चन बात किया गई है पाम 400 के बारे में। अब जो क्वेश्चन है ना वो कहीं ना कहीं वन लाइनर वाले हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, तो इनके आंसर आपको देने होंगे क्योंकि बहुत आसान से हैं। पाम 400 के बारे में हमने डिस्कशन किया, तो आपसे पूछा गया है कि पाम 400 रिसेंटली न्यूज़ में ये क्या है। पहला, ये एक जेनेटिकली मॉडिफाइड वेराइटी है पाम ट्रीज की, देखो यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है। दूसरा स्टेटमेंट, ये एक हाई प्रिसीजन अटैक ड्रोन है। तीसरा स्टेटमेंट, ये एक अर्थ साइज एक्सोप्लैनेट है, या फिर चौथा स्टेटमेंट इनमें से कुछ नहीं। बताओ इसका सही आंसर क्या है। नेक्स्ट प्रश्न पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है माधव नेशनल पार्क के बारे में। माधव नेशनल पार्क हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, बताना ये कौन से राज्य में है। Option A Uttar Pradesh, sorry option A Rajasthan, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, या फिर डी ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है किंजल मिसाइल के बारे में। तो किंजल मिसाइल बेसिकली एक न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है। ये कौन से देश को बिलोंग करती है आपको बताना है। A Pakistan, B Iran, C Russia, या फिर डी यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है कलकड़ मंदुथरई टाइगर रिजर्व के बारे में, KMTR के बारे में। तो ये हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, बताना है KMTR कौन से राज्य में स्थित है। A Kerala, B Tamil Nadu, C Maharashtra, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। अगला क्वेश्चन बात करता है ट्रॉपेक्स 2023 के बारे में कि जो ट्रॉपेक्स 2023 है यह हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, बताना यहाँ पर यह क्या है। ए इंडियन नेवी का ऑपरेशनल लेवल एक्सरसाइज है, बी एक मल्टीलेटरल आर्मी एक्सरसाइज है, सी एक एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है, या इनमें से कोई नहीं। फटाफट बताओ इसका सही उत्तर क्या है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बात करता है किसी भी चीज़ के बारे में नहीं, यहीं तक क्वेश्चंस थे। तो I hope guys आप लोगों ने यहाँ पर अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस के सही सही आंसर दिए होंगे। अब मैं आपको फटाफट इन क्वेश्चंस का आंसर बताता हूँ ताकि आप चीज़ों को आपस में रीमैच कर सको और अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें बिना मत जाना कि आपने कितने क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो लास्ट वाले क्वेश्चन से सारे आंसर देखना स्टार्ट करते हैं। ट्रॉपेक्स 2023 के बारे में पूछा गया था, तो ट्रॉपेक्स 2023 हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला, ये क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ये एक Indian navy operational level exercise है। फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कलक्कड़ मदुथुरई टाइगर रिजर्व ये कौन से राज्य में है? तो ये बेसिकली आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, 20 का सही उत्तर है। अच्छा, मैं आप लोगों से एक सवाल और पूछना चाहूँगा, ये जो टाइगर रिजर्व है इसका एक और नाम है, ज़रा उस नाम को बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में, हमने अभी पढ़ा था। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है किंजल मिसाइल के बारे में। तो किंजल मिसाइल एक न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, ये कौन से देश से बिलोंग करती है, यानी कौन से देश की मिसाइल है? तो ये सी रशिया की मिसाइल है। ठीक है, तो रशिया ने यहाँ पर इसको डेवलप किया है। आप लोगों से एक सिंपल सा सवाल है, ये बेसिकली जो किंजल मिसाइल है ना एक हाइपरसोनिक मिसाइल है। हाइपरसोनिक मिसाइल्स कौन सी होती है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में उसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन लिख दो। आगे आते हैं, फिर अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया था माधव नेशनल पार्क के बारे में। तो माधव नेशनल पार्क हाल ही में न्यूज़ में है, बताना यहाँ पर कौन से राज्य में है। तो सी मध्य प्रदेश के अंदर यहाँ पर ये नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। अगेन यहाँ पर भी मैं आप लोगों से एक सिंपल सवाल पूछना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश के अंदर जो ये माधव नेशनल पार्क है ना, इसका नाम माधव नेशनल पार्क ही क्यों रखा गया है, किसके नाम पर रखा गया है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, देखते हैं आपने कितने अच्छे से यहाँ पर सुना है। फिर उसके बाद में अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया है पाम 400 ड्रोन्स के बारे में। तो पाम 400 ड्रोन्स को लेकर कौन सा स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन बी सही उत्तर है, ये एक हाई प्रिसीजन अटैक ड्रोन्स हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था बिम्स्टेक के बारे में। तो बिम्स्टेक को लेकर दो बड़े बड़े स्टेटमेंट्स दिए गए थे, बताना था कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि बिम्स्टेक को बनाया गया था बैंकॉक डिक्लेरेशन के दौरान, सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है बिम्स्टेक के जितने भी मेंबर्स हैं वो सब बे ऑफ बंगाल के साथ में अपने बॉर्डर्स को शेयर करते हैं। और मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था नेपाल भूटान दो ऐसे देश हैं जो कि बे ऑफ बंगाल के साथ में अपने बॉर्डर्स को शेयर नहीं करते हैं। That is why option A is the correct answer. Next question में आपसे पूछा गया था multi angle imager for aerosols mission के बारे में। इसको लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए थे, बताना था कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो दूसरा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है। पहला स्टेटमेंट बोलता है ये जो मिशन है एक जॉइंट मिशन है, एक तरफ नासा है दूसरी तरफ यूरोपियन स्पेस एजेंसी। हाँ नासा तो ठीक है, लेकिन यूरोपियन स्पेस एजेंसी गलत है। अच्छा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी की जगह कौन सी स्पेस एजेंसी होनी चाहिए, फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में नाम बताओ। तो इसी वजह से पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट आपका सही है। क्योंकि दूसरा स्टेटमेंट इसलिए सही है क्योंकि इस मिशन का मकसद यहाँ पर यही है कि दुनिया के अंदर में जो सबसे ज़्यादा आबादी वाले देश हैं वहाँ पर वायु प्रदूषण का ह्यूमन हेल्थ के ऊपर में क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है उसको इन्वेस्टिगेट करना।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था ल्यूपस डिजीज़ के बारे में। तो ल्यूपस डिजीज़ को लेकर दो स्टेटमेंट से बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। पहला स्टेटमेंट क्यों सही है कि बिल्कुल ये एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है। दूसरा स्टेटमेंट क्यों गलत है? क्योंकि ये केवल किडनी के ऊपर अफेक्ट नहीं डालता। यहाँ पे लिखा है केवल किडनी के ऊपर अफेक्ट करता है, ऐसा नहीं है। किडनी के अलावा आपके बाकी सारे ऑर्गन्स, स्किन हो गया है ना, हार्ट हो गया, ब्रेन हो गया, उनको भी ये डैमेज करता हुआ नजर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के बारे में। तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को लेकर दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है कौन सा सही है। तो यहाँ पर दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स गलत हैं। कहोगे क्यों? पहला स्टेटमेंट देखो, पहला स्टेटमेंट बोलता है कि international criminal court United Nation का ही एक ऑर्गन है, जुडिशियल ऑर्गन। यहीं तक पढ़कर काम खत्म हो गया। यूनाइटेड नेशन का ऑर्गन ये है ही नहीं। यूनाइटेड नेशन के 6 प्रिंसिपल ऑर्गन हैं, आपको पता है, उसमें इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट नहीं आता है। तो पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। दूसरा स्टेटमेंट, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर, अरे इंडिया इसका मेंबर ही नहीं है तो फाउंडिंग मेंबर कहाँ से होगा? तो दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है। तो इस वजह से option number D, neither one nor two is the correct answer. Next question पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था, एक सेकंड रुक जाओ, डेप्यूटी स्पीकर के बारे में। तो डेप्यूटी स्पीकर को लेकर दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल आपका सही है, पहला वाला जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, दूसरा वाला स्टेटमेंट रॉन्ग है। पहला वाला स्टेटमेंट बोलता है कि डेप्यूटी स्पीकर को लोकसभा के जो मेंबर्स हैं वही इलेक्ट करते हैं, बिल्कुल सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट क्यों गलत है? क्योंकि डेप्यूटी स्पीकर की जो डेट ऑफ इलेक्शन होती है ना, वो हमारे प्रेसिडेंट फिक्स करते हैं, नहीं प्रेसिडेंट नहीं, स्पीकर खुद यहाँ पर उसको फिक्स करते हैं। इसी वजह से हम स्पीकर को पहले इलेक्ट करते हैं और डेप्यूटी स्पीकर को बाद में इलेक्ट करते हैं, आपको पता होगा, है ना, ये हमने पढ़ा भी था। तो I hope guys आपको यहाँ पे क्लैरिटी मिल चुकी होगी। ये यहाँ पर पूरा का पूरा हमारा वीडियो था और मज़ा भी आया होगा। बाकी मैं कोशिश करूँगा वीडियोस को रेगुलर रखने की, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन है कि सर वीडियो को रेगुलर रखना है ना, कि आपने एक दिन अपलोड कर दिया है। देखो पहले ना काफ़ी सारी इशूज़ हो गए थे, उस चक्कर में मैं अपलोड नहीं कर पाया था, बट मेरी कोशिश यही रहेगी मैं रेगुलर बेसिस पर आपको वीडियोज़ देता रहूँ। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।